रेल नियूजी में दोस्तों आपका स्वागत है तो दोस्तों सबसे पहले नए साल की ढेल सारी सुख कामना है इस नए साल में नए उमंगी के साथ नए सुरुवात करें तो दोस्तों कुछ दिन पहले यूटूब कम्मूनुटी में मैंने पोश्ट किये थे कि रेल वे नियूज के आप लोग देखना पसंद करेंगे जिन में सब परेसेंट लोगों ने बता है कि जी मुझे जरूर देखना है तो फिर मैंने सोचे क्यों नए साल में नए रेल वे नियूज के स्टार्ट किया जाए तो दोस्तो रेलवी न्यूज का फर्स्ट रेल न्यूज है जो किसी विकली हर संडे को इस चैनल पर आपको देखने को मिलेगा तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले इस वीडियो का जो लाइक का एम है दोस्तो वो है पचास तो उमीद करता हूँ आप पूरा कर देंगे तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जल्दी से लाइक करें तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं चिनाव नदी पर बन रहा है दुनिया का सबसे उचा और की बिरिच यह जो दोस्तों देख रहे हैं चिनाम नदी पर 13-15 मीटर लंबे पूल की महराब की कुछ सांधार तस्वीर को मिनिस्टर ओफ स्टेट फोर्ड रेलवे दुवारा ट्यूटर हेंडल पर पुष्ट किया गया था जिन्होंने बताया कि एक बार पुरी तरह से पुड़ा होने के बाद पूल नदी के तब से 369 मीटर उपर खड़ा होगा और यह पेरिस का आइफिल टावल से भी उँचा होगा है जिससे यह दुनिया का सबसे उँचा रेलवे ब्रीच को मना जाएगा यह एक भारती रेलवे का एक इंजिरिरिंग चमतकार है इस पर आपकी क्यारा है कमेंट करके ज़रूर बताये अगली अपडेट के तो बात करें तो दोस्तों दरसल पुर्मद्य रेल में सेना एक आड़मी एक्जामिनेशन की भारती परिक्षा को लेकर रेलवे की ओर से 11 म मर्च तक कटिहार से पटना की बीच स्पेशल ट्रेन चलाई जा रही है कटिहार से पटना की बीच कूल 18 कोच वाली ट्रेन का परिचानन होगा जिसमें दूर्तिय और साधरन से रेनी के 10 बोगी के अलावा शिलीपर कलास के 6 बोगी सामिन हैं अगर हम टाइम की बात करें त पहुंचाएगे अगर हम वाफसी की बात करें तो दोस्तों ट्रेन नमबर 057-14 बनके पटना से सुवा के 5 बज़े खुल का निव बढ़ोनी होते हुए दो भड़ के 12 बज़ के 30 बज़े कटिहार स्टेशन पहुंचेगे इस पर आपकी क्यारा है हमें कोमेंट करके चरूब अगर आप आड़मी के एक्जामेशन देने जा रहे हैं तो इसके लिए आप लोग को ओल दा वेश्ट नेक्स अपड़िट की बात करें तो दोस्तों चीन के बोर्जर तक जाएगी विश्टोम एक्सप्रेस ट्रांस्पैरेंट विंडो और सीसे की छट से दिखेगा सानदा विश्टोम कोच की खासित की बात करें तो दोस्तों इसमें यात्रियों को एक अलग तरीके कानवाफ मिलेगा इसमें सीसे की छट होंगी सीसे के बिंडोज और 180 डिग्री तक इनकी सीट गोमेगी इसके अलाबा हर स्यातरी के लिए कोच में डिजिटल डिश्पेले और स्प सिस्टम लगाएंगे हैं तो दोस्तों चौथी अपडेट की और आते हैं तो दोस्तों पुर्वी के मद्धे रेल के 405 श्रेशनों को निसुल्क हाई स्पीड वाइफाई इंटरनेट कर दिया गया और अब कनेक्टिवीटी से लेसके गया मतलब कि दोस्तों पहले जो आप वाइफाई कनेक्ट करते होंगे तो आप मोबाल नंबर दे के OTP आता होगा उसके बाद वह वेरिफाइड करता था बट अब ऐसा नहीं आप नौर्मल वाइफाई जीसे कनेक्ट करते हैं फौन से आप ऐसे कनेक्ट होगा नेक्स अपडेट की बात करें तो दोस्तों दुनि पंदरा से अठाड़ा आयूर किये बच्छों के लिए टिका करने के अभिवान गोशना परमुक है जो तीन फरोर से सुरू होगी है मतलब तीन जनवरी 2022 से सुरू होगी आने वाले समय में बीना भैक सेंटों से कोई भी ट्रेने में अब सफर नहीं कर सकते हैं तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही कैसा लगा वीडियो हमें कमेंट करके जरूर बता है अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक शेयर नहीं किये हैं तो प्लीज जल्दी करें भारती डेलवे से जूड़ी जानकारी सबसे पहला पाने चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राब क करके बेल आइकन प्रेस कर ले ताकि एक भी वीडियो में नहीं अपडेट के साथ तब तक के लिए जय हिन जय भारत